दीपक जी ये पूछना चाह रहे हैं कि जब भी कोई इंसान Massive Action लेता है तो हम कैसे उसे समझ सकते हैं कि वो Massive Action ले रहा है, हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एक्शन Massive Action है। और जब भी कोई अपने आउटकम के डायरेक्शन में, अपने गोल के डायरेक्शन में काम करना शुरू करता है, एफर्ट करना शुरू करता है, तो कई बार ऐसा होता है कि जब इंसान बहुत हार्ड वर्क करता है तो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद उसका जो एंथुजियाज्म है, जो मोटिवेशन है, वो डाउन होने लगता है, वो एग्जॉस्टेड फील करने लगता है कि मैंने बहुत सारी मेहनत की, बहुत सारा काम किया, लेकिन मुझे उस तरह से रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं, राइट। आउटकम को अचीव करने के लिए, रिजल्ट्स को क्रिएट करने के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इस बात को समझें कि Massive Action एक्चुअली क्या होता है और कैसे हम Massive Action ले सकते हैं, कैसे हम अपने Massive Action के जोन को मेंटेन कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो समझने की कोशिश करते हैं कि ये चीज़ें कैसे वर्क करती हैं। सबसे पहली बात ये समझनी है कि Massive Action का मतलब ये होता है कि आप अपने आप को कंसिस्टेंटली और प्रोग्रेसिव तरीके से एक्शन के ट्रैक पे रखें, यानी कि आपको जो भी रिजल्ट प्रोड्यूस करना है उस रिजल्ट को, यानी कि उस आउटकम को आपने एक बार अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर लिया, आपने समझ लिया, उसके बाद आप एक स्ट्रेटजी बनाते हैं कि ये जो मेरा एंड रिजल्ट है इस तक पहुंचने के लिए आज मैं कहाँ हूँ, यानी कि मेरी प्रेजेंट स्टेट क्या है, और इस प्रेजेंट स्टेट से इस डिजायर्ड स्टेट तक पहुंचने के लिए जो मेरी जर्नी है वो जर्नी कैसी होने वाली है, वो उसके लिए स्ट्रैटेजी क्या काम आएगी, वो कौन सी स्ट्रैटेजी है जो मुझे यहाँ से यहाँ तक पहुंचा सकती है। अब इसमें एक चीज समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है कि पहले दिन यानी कि इनिशियल लेवल पे हमें कभी भी ये नहीं पता चलता कि हंड्रेड परसेंट स्ट्रैटेजी क्या फॉलो होगी, यानी कि अल्टीमेटली जो हमारा गोल है वहां तक पहुंचने का फुल प्रूफ प्लान हमारे पास नहीं होता है। तो बहुत सारे लोग क्या होते हैं, करते हैं कि अपनी जर्नी स्टार्ट ही नहीं करते हैं ये सोचते हुए कि अभी तो हमें क्लियर नहीं है कि हम काम करेंगे तो पता नहीं वो रिजल्ट मिलेगा भी या नहीं मिलेगा, और इसके कारण बहुत सारे लोग अपनी जर्नी शुरू ही नहीं कर देते हैं। तो ये चीज सबसे पहले समझने की जरूरत है कि आप जहाँ पे हैं वहां पे आपकी विजिबिलिटी जो है वो एक पर्टिकुलर एक्सटेंट तक ही होती है। आप जहां से अपनी जर्नी शुरू करते हैं आपको थोड़े ही आगे तक की चीजें नजर आती हैं, इसीलिए उस जर्नी, उस आउटकम के डायरेक्शन में माइलस्टोन्स बनाए जाते हैं, सो that आप अपने माइलस्टोन को देख सकें। आप अल्टीमेट एंड रिजल्ट को नहीं देख पाएंगे, लेकिन आप माइलस्टोन को देख पाएंगे कि मेरा नेक्स्ट माइलस्टोन क्या है, उसके बाद मेरा अगला माइलस्टोन क्या है। तो अपने माइलस्टोन को आप देखेंगे जो छोटा उसी आउटकम का पार्ट है, और उसके बाद आप अपनी जर्नी शुरू करेंगे। जब आप उस माइलस्टोन तक पहुंचने लगेंगे तो आगे का रास्ता आपके सामने अनफोल्ड होने लगेगा, विजिबल होने लगेगा, राइट। तो सबसे पहले इस बात को समझ लेना है। अब यह है कि Massive Action क्या होता है। तो देखिए, Massive Action में सब कुछ आता है। जब आपने अपने आउटकम के बारे में सोचा और अपने आउटकम की क्लैरिटी डेवलप करने के लिए आपने अपनी थिंकिंग को एंगेज किया, वो भी Massive Action है। एक्शन का मतलब सिर्फ बाहर निकल के एक्शन करना नहीं होता। जब आप अपने आउटकम को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, डिफाइन कर रहे हैं, जैसा मैंने NLP में आउटकम मास्टरी आप लोगों के साथ शेयर की है, तो जब आप अपने आउटकम को स्ट्रक्चर कर रहे हैं तो वो भी Massive Action है, क्योंकि आप अपने आउटकम की ज्यादा बेहतर क्लैरिटी डेवलप कर रहे हैं।
उसके बाद आप उसकी स्ट्रैटेजी डेवलप करते हैं, तो स्ट्रैटेजी डेवलप करना भी massive action है। उसके बाद स्ट्रैटेजी डेवलप करने के साथ साथ आप माइलस्टोन्स आइडेंटिफाई करते हैं कि मेरा नेक्स्ट माइलस्टोन क्या है, मेरे उस नेक्स्ट माइलस्टोन तक पहुंचने की स्ट्रैटेजी क्या है। फिर उस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को जब आप अपने डे शेड्यूल में इंटीग्रेट करते हैं कि इसके लिए मुझे रोज ये करना होगा, ये करना होगा, ये करना होगा, तो पहले दिन आपने जैसा बिल्कुल सही कहा कि उसकी पहले दिन आपको आदत नहीं है, माइंड और बॉडी रेजिस्ट करती है क्योंकि वो चीजों के लिए आप प्रिपेयर्ड नहीं हैं। तो आप जब उस डायरेक्शन में अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं, आप थोड़े थोड़े से एफर्ट कर रहे हैं और वो एफर्ट्स हर दिन के साथ बढ़ते चले जा रहे हैं, तो ये भी massive action है। Massive action का मतलब सिर्फ ऐसा नहीं होता कि वो एक्शन जिससे रिजल्ट प्रोड्यूस हो रहा है या कोई इंसान पागलों की तरह काम कर रहा है तो massive action है। Massive action का मतलब होता है कि आप बहुत ज्यादा श्योर हैं अपने आउटकम को लेके, अपने गोल को लेके, और उसकी पूरी क्लैरिटी के साथ आप उस डायरेक्शन में अपने आप को इम्प्रूव करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। आप हर रोज अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कर रहे हैं, तो इससे massive action कहते हैं, राइट। यानी कि massive action का मतलब है कि अपने आप को कैपेबल बनाना, वो भी massive action का पार्ट है। Massive action का पार्ट है अपनी स्ट्रेटेजी को रिफाइन करना। Massive action का पार्ट है कि फीडबैक लेना कि मैं अपने डायरेक्शन आउटकम की तरफ आगे जा रहा हूँ या कहीं से डेविएट तो नहीं हो रहा हूँ, तो ये भी massive action है। और आपको ये पता चलता रहे कि कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो मेरे रिजल्ट तक पहुंचाने के लिए जरूरी हैं, क्या मेरी पर्सनैलिटी में होना चाहिए, क्या मेरे रोज के वर्किंग शेड्यूल में होना चाहिए। और जब आप ये सारी चीजें करते हैं तब आप एक्चुअली massive action ले रहे हैं और ये massive action फिर आपको आपके रिजल्ट तक पहुंचा देगा, आप अपने रिजल्ट तक पहुंच जाएंगे, वो आपको मिल जाएगा। लेकिन ये होगा कब? जब इस तरह का massive action हम लेना शुरू करेंगे, राइट। जैसे आप Network Marketing बिजनेस में हैं, तो मैंने जितना स्टडी किया है Network Marketing बिजनेस को, वहां पे massive action पे बहुत जोर दिया जाता है कि massive action लो। और massive action के लिए बताया क्या जाता है कि आपको प्लान शो करना है, आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों को प्लान दिखाना है। लेकिन क्या आप अपने प्लान शोइंग की कैपेबिलिटी को इंप्रूव कर रहे हैं? क्या आप अपने प्लान जो प्रेजेंट कर रहे हैं उसमें आप लोगों के इमोशनल पॉइंट को टच कर रहे हैं? क्या आप लोगों को एक्चुअली उनका विजन शो कर पा रहे हैं कि अगर वो इस बिजनेस को ज्वाइन करते हैं, इस पे अपना टाइम एफर्ट लगाते हैं, तो सच में वो रिजल्ट क्रिएट कर पाएंगे और उनको आप सच में हेल्प करने के लिए अवेलेबल हैं? अगर ये सारी चीजें आप कर रहे हैं और कंसिस्टेंटली कर रहे हैं तो ये massive action है। सिर्फ ज्यादा से ज्यादा लोगों को प्लान दिखा देना massive action नहीं होता, राइट। तो I hope यहाँ से आपको ये क्लैरिटी मिल रही होगी जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ दीपक जी,
जी जी sir, thank you, Thank you sir.
right? Yes, चलिए, मोस्ट वेलकम। और एक चीज और है जिसके बारे में समझना जरूरी है कि हम अपने मोटिवेशन को कैसे कंसिस्टेंट रखें। तो कोई भी एक्शन हम तभी लेते रहते हैं, यानी कि हम ड्रॉप नहीं करते, जब हमें ये पता होता है कि वो हम ले क्यों रहे हैं।
और दूसरी चीज, पहली चीज वो हम कर क्यों रहे हैं, दैट मीन्स वो मैं बार बार कहता हूँ कि knowing why you are doing what you are doing gives real motivation. आप जो कर रहे हैं वो कर क्यों रहे हैं, जब आपको ये अंदर से पता होता है तो आपके अंदर रियल मोटिवेशन काम करता है, इनर मोटिवेशन काम करता है, एक्सटर्नल मोटिवेशंस नहीं रह जाते। यानी एक्सटर्नल मोटिवेशंस फैक्टर जो हैं, क्योंकि एक्सटर्नली कोई आपको मोटिवेट भी कर सकता है और एक्सटर्नली कोई आपको डीमोटिवेट भी कर सकता है, लेकिन जब आप इंटरनल मोटिवेशन के साथ काम करते हैं तो आपको बाहर की दुनिया का ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो पहली चीज ये समझने की जरूरत है कि जो आप कर रहे हैं वो कर क्यों रहे हैं। तो इमोशनल पिक्चर अपनी बिल्ड करिए, जो आपके रिजल्ट्स हैं उसके बारे में सच में सोचिए, डीप डाउन बैठिए, सोचिए कि अगर वो रिजल्ट आपको मिलने लगे तो आपकी जिंदगी में क्या चेंज आएगा। जब आप उसे समझेंगे, सोचेंगे, उसके बाद ही जाके वो इमोशनली आपको कनेक्ट करेगा, राइट। दूसरी जो चीज है वो ये है, ध्यान से समझिएगा, ये दूसरी चीज के बारे में रेयरली ही कोई बात करता है, लेकिन क्योंकि मैंने अपनी जर्नी में एक्सपीरियंस किया है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। दूसरी जो चीज है जो आपको कंसिस्टेंट रखती है वो ये है कि आप अपनी एक्टिविटीज को करने को एंजॉय कर रहे हो, यानी कि आपको एक्टिविटीज करने में मजा आ रहा हो, आप उन एक्शन को एंजॉय कर रहे हो। क्योंकि अगर आप एक्शन को एंजॉय नहीं करेंगे, अगर उसमें आपको प्लेजर नहीं मिलेगा, उसमें आपको मजा नहीं आएगा, तो वो आप ड्रॉप कर देंगे। मतलब बहुत समय तक वाई बहुत क्लियर होने के बावजूद भी अगर हमें जो हम कर रहे हैं उससे हमने कोई ऐसी मीनिंग अटैच नहीं की है जो हमारे लिए रेलिवेंट है, जो हमारे लिए वैल्यू है, तो हम अपने एक्शंस को ड्रॉप कर देंगे, हम काम नहीं करते रहेंगे। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है समझना। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको कि सपोज करिए कि आप अपने बिजनेस में काम कर रहे हैं, आप लोगों को प्लान शो करने जा रहे हैं। अब आप प्लान दिखा रहे हैं, हो सकता है वो बिजनेस ज्वाइन करे, हो सकता है वो बिजनेस ना ज्वाइन करे, हो सकता है वो प्रोडक्ट ले, हो सकता है वो प्रोडक्ट ना ले। लेकिन अगर आपने अपने प्लान शोइंग को इस तरह से देखा है कि मैं प्लान दिखाते हुए अपने आप को इम्प्रूव कर रहा हूं कि how I can show better plan, यानी कि हर बार जब मैं प्लान दिखाने जाता हूं तो मेरा प्लान पिछले वाले प्रेजेंटेशन से, पिछले वाले प्लान प्रेजेंटेशन से बेटर होता है। तो जब आप इस वे में सोचना शुरू करेंगे तो आप उसके साथ एक प्लेजर को कनेक्ट कर लेंगे, आपको मजा आने लगेगा, आप एज अ पर्सन ग्रो करेंगे, और फिर जब ये चीजें हो रही होंगी तो आप एंड रिजल्ट तक पहुंच जाएंगे। तो ये समझना बहुत जरूरी है कि वो एक्शन करने में हमें मजा आना चाहिए। जो भी आप कर रहे हैं, चाहे आप वीडियो बना रहे हैं, आप लोगों को बिजनेस प्रेजेंटेशन दिखा रहे हैं, आप कोई ड्रेस डिजाइन कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, आप दुनिया के किसी भी फील्ड में हो, अगर आपको अपने एक्शन में, अपनी एक्टिविटी में आपने ऐसी मीनिंग अटैच कर ली कि वो मीनिंग आपके लिए मीनिंगफुल है, वैल्यू है आपके लिए, कि हाँ मैं अपने आप को बेहतर इंसान बना रहा हूँ या मैं अपने बिजनेस का ब्रांड बिल्ड कर रहा हूँ या जो भी कर रहा हूँ, तब आप ज्यादा एंथुजियाज्म के साथ उसको कर पाएंगे। तो फिर उस सिचुएशन में जब आपका वाई भी क्लियर है और जो हाउ है, यानी कि जिसमें एक्शन लेने वाला पार्ट है, उसको भी आप एंथुजियाज्म के साथ कर रहे हैं, तभी वो सिचुएशन आती है कि आप अपने एक्शंस को ड्रॉप नहीं करते, बल्कि रिजल्ट नहीं भी आ रहे होते हैं तो भी आपको फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपको समझ में आता है I am improving day by day, मैं तो हर दो हर दिन एक ज्यादा बेहतर, एक ज्यादा अच्छा इंसान बन रहा हूँ। और फिर आप कंसिस्टेंट एफर्ट करते हैं, इसी को massive action कहते हैं, और आप अपने रिजल्ट्स क्रिएट करते हैं।